ग्यानवापी के ASI सर्वे पर बड़ा खुलासा हुआ है ASI के सर्वे के रिपोर्ट पर हिंदू पक्ष ने खुलासा करते हुए कहा कि ASI के सर्वे में चोड़ा कुवा दिखाई दिया है हिंदू मंदिरों के खंबो पर इमारत है राचीन मंदिर के अवशेश अभी भी मौझूद है खंबो की नकाशी को ख्षती पहुँचाई गई है और इस वक्त की बड़ी खबर आपको बता दे Zee News के पास एक्स्क्लूसिव कॉपी है सर्वे की मंदिर के खंबो का दोबारा इस्तमाल मंदिर होने के 32 से जादा सबूत मिले मंदिर के खंबो का दोबारा इस्तमाल किया गया पुराने मंदिर के सबूतों को मिटाया गया पूरवी दिवार पर हिंदू खंबो के सबूत है फारसी में लिखा हुआ आदेश भी मिला है वही आम आपको बता रहे हैं कि तारीख को मिटाने की कोशिश हुई मंदिर को 17 शताबदी में तोड़ा गया तो हिंदू पक्ष का ये दावा कि इसमें जो सबूत मिले हैं वो साफ साफ ये बताते हैं कि ज्यानवापी में मंदिर को तोड़ करके उसी की बुनियाद पर उसी क सामने ना लाई जाए साथी साथ ये भी कहा गया था कि ये 1991 का जो वो कानून लाया गया था उसके तहट किसी भी धर्मस्थल का जो स्वरूप था 1947 से पहले उसको बदला नहीं जा सकता लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर ये है कि जीन्यूस के पास ASI रिपोर्ट के आई है देखे चंदन ASI रिपोर्ट के सामने आने के बात सबसे बड़ा सवाल यहां पर इसी बात को लेकर है कि 15 आगस्ट 1947 को धार्मिक स्वरूप का इस पूरे परिसर का क्या रहा है अगर ASI रिपोर्ट को हम आधार माने तो इससे ये बिलकुल साप हो जाता है कि 15 आगस् था हिंदू मंदिर होने के प्रमाड मिले है और साथी 32 ऐसी जगहें इस पूरे परिसर में मिले है जो कि हिंदू मंदिर से सम्मंधित है इसके अलावा इसमें देवनागरी कंणर और तेलगु से के जो ग्रंत लिखे होते है कुछ पत्थरों पर वो मिले है देवी के नाम तीन जगह पर लिखे हुए थे जनारदन, रुद्र और उमेश्वरा और इसके अलावा महामुक्ती मंदप एक जगह लिखा हुआ मिला है और साथी यहाँ पर A.S.I. ने अपने इस रिपोर्ट में एक बहुत बड़ी बात कही है कि 2 दिसंबर 1679 को औरंग जेप के द्वारा इस जो यहाँ पर हिंदू मंदिर का स्ट्रक्चर था इसको तोड़ा गया था और इसके लिए बाकाइदा एक पुरानी जो किताब है उसका भी यहाँ पर A.S.I. ने उसका जिक्र किया है उस किताब के बारे में मैं अपने दर्श्टों को बता दू जिसमें लिख साथी पश्चमी दिवार का जिक्र यहाँ पर बार-बार किया गया क्योंकि बाहर से पश्चमी दिवार बिल्कुल सापतोर से दिखाई देती है कि किस तरह से हिंदू मंदिर की आकृतिया है और इसके साथ यहाँ पर जो तैखाने के अंदर बहुत सारे ऐसे खंभे मिले ऐ हिंदू मंदिर का था और ऐसा इसलिए कहा जाएगा क्योंकि 1991 का जो पूजा इस्थल विधेयक है उसमें सापतोर से कहा गया है कि 15 अगस्ट 1947 को देश के मंदिर और मस्जित की जो भी धार्मिक स्थिती रही है वो बनी रहनी चाहिए आयुध्या खेश को छोड़ कर लेकिन अ अब बार-बार उसी केस को आधार बनाकर हिंदू पक्ष अब आगे बढ़ेगा कि 15 अगस्ट 1947 को तो ग्यानवापी का जो धार्मिक स्वरूप है वो मंदिर कर रहा है यहां धार्मिक स्वरूप में कोई छेड़-छाड नहीं किया जा रहा है तो 1991 की पूजा इस्थल विध और काशी के केस का माना जा सकता है विशाल आप हमारे साथ बने रहे हैं अंगुर तियागी भी हमारे साथ जुड़ गए है जो कि विश्णू जहन के कमरे के बिल्कुल पास में है अंकुर बहुत बड़ा दावा किया गया है और ये दावा हिंदू पक्षकियोर से लगातार किया जाता रहा था कि वहां मंदिर होने के प्रमान साफ साफ दिखते हैं और यही बात A.S.I. रिपोर्ट में भी आई है कि वो एक pre-existing structure था और pre-existing structure जो था वो एक बहुत-बड़ा हिंदू temple था हिंदू मंदर था ये बात महां के थमाम साक्षे इस बात को सत्यापध करते हैं सबसे बड़ी मत है वो शिलालेक उस शिलालेक चामिलना जो फार्सी भाशा में है जिसमें औरंग्जेप का वो आदेश लिखा हुआ है जिस आदेश के मुताबिक इस सतरवी शिताबदी में इस मंदिर को तोड़ कर यहां पर एक मस्जिद बनाई गई है उसका आदा हिस्सा पहले से ही A.S.I. के पास है बागी का जो आदा हिस्सा था वो मस्जिद के एक कमरे के अंदर से मिला है और जो A.S.I. ने अपनी रिपोर्ट पे सत्याबद करा है. इसके रबागे वहां पर एक chember मिले है एक central chamber मिला है जो में एंटर्ज चमबर है उसके आसपास में चोटे-चोटे एक चमबर मिले हैं हर दिशा में नौर्थ इस्टाउथ वेस्ट के हिसाब से तो यह पूरी जित्ते भी फाइंडिंग्स मिली है यह इस बात को सत्यापत करती है कि वहां पर एक प्री एक्जिस्टिंग स्ट्रक्चर था जिसको हिं मंदिर था और विशालाम आपके पास लोटेंगे विश्टू जैन ने क्या दावा किया है आईए आपको सुनाते हैं कि यहां पर एक बहुत बड़ा भव्य हिंदू मंदिर था प्राइटू यहां पर एक हिंदू मंदिर दी है और यह बहुत महत्मूर फाइंडिंग है आपने समय खाएं है कि उन पिलर्स में जो क्राविंग्स थी उसको भी डिस्ट्रॉई किया गया है और उसी को एक हिंदू मंदर के जो खंबे तो उसको दुबारा रियूस किया गया है एसा यह कह रहा है कि के वहां पर जो इंस्क्रिप्शन मिले उसमें से 32 ऐसी जगाए già सर्फ ही टोटल और टोटल चौटिस ऐसे इंसक्रिप्षन है जो प्री एक्जिस्टिंग हिंदू टेंपल के थे मतलब जो पहले हिंदू मंदर था उसी के इंस्क्राप्षन को यूज करके इस्तमाल करके ये तथाह कुतित मजज़िद बनाने का काम किया गए इसमें जो inscriptions मिलें यह देवनागरी गरंथा तेल्गू और कणनाड डिस्क्रिप्ट के मिले जनारदना, रुद्र एन उमेश्वरा और फाउंड इन डीज इंस्क्रिप्शन्स यह जो इंस्क्रिप्शन्स इसमें देवताओं के तीन नाम आज भी इंगित होते हुए दिखते हैं जनार्दना रुद्र और उमेश्वरा मैं आपको बताना चाहता हूं सर्वे के दौरान वहाँ पे पत्थर मिलाता है कि इंस्क्रिप्शन मिला था और वो जो पत्थर मिलाता वो आधा तूटा हुआ है तो एसाई ने कहा कि इस पत्थ इंस्क्रिप्शन था उसी मॉस्ट के रूम से मिला जो मॉस्ट बनाने की और उसकी रिपेर की बात थी इस इंस्क्रिप्शन से उन लोगों ने उसको मिटा दिया और यह जड़ुना सरकार की फाइंडिंग को एसाई ने रिलाई किया है और सेकेंड सेप्टेमबर 1669 को बता दी गई तो एसाई ने यहाँ पर जड़ूनाज सरकार की फैंडिंग को रिलाई किया मजल से आलंग दिए कि सीनियर्स